तूफान है अधिर तूफान थोड़ी आप तो मामा उबही आसा अजब बच्चे के आप तो बूड़े भी मामा जी कहते हैं मंज परिवराजमान मदप्रेश भारती जनता पाल्टी के यह सस्वी और लोग प्रिये अपने आएक कावथी पूत के पाउप पालने में दिख जाते हैं कि भारती जनता पाल्टी के जब से नेत्रत्म सभाला कि सफलता हो के जंडे नित गारते जा रहे हैं कि आदरनी भाई विष्टू दत्त सर्माजी अब ताली में कंजूसी नहीं होनी चाहिए भाई हमारे साथ इस कारिकम में दिल्ली से जुड़े मद्व देश के गौरब भारती जनता पाल्टी की मोदी जी की सरकार में मोदी जी के नेत्रत में किर्सी पंचात और गामीर दिकास का जिम्मा जिनके ऊपर है अच्छा पैसे सबसे जादा इसी विभाग में है और जब कोई पंड़ी परसाद बाटते थे पहले आजकल तो कम हो गया है तो बाटते बाटते अगर घर का कोई बच्चा आ जाता तो थोड़ा थोड़ा देते थे घर का जाए तो मुट्टी खोल देते थे ले जाए इसके मामले में नरेंज सिंग जी का भी कि सोचिए यह घर का परसया और अध्यारी रात भरपूर देते हैं विभाक कितब से आदर्नी नरेंद सिंग टॉमर जी हमारे वरिष्ट नेता राश्ट्री उपाध्धक्ष जो अपनी अलक्सेली में काम करते हैं आदर्नी स्रीमान प्रभात जाजी अभी जिन कौन सुन रहे थे क्या कमाल का बोले महराज मैं लगा मेरे वासल के जरुवती नहीं है कि जो सही भावनेर विचार थी वह लगातार उनके हिर्दै से अभी व्यक्त हो रहे थे और एक ऐसी परंपरा जो दंब और हिंकार को स्विकार नहीं करती है और जनता और प्रदेश के खिलाफ अगर कोई जाता है तो उसको जमी दोज करती है राज माता जी की परंपरा से आने वाले अच्छाओ ग्वालियर चंबल में भी बोट उनको देखके थोड़ी दिये थे दिये इधार हो और बन गया वो राज सभा के सदस्य हमारे लोग प्रिनेता आधनी स्रीमान जोत्रादित सिंधिया जी काली में आभी कंजुसी ने बच्पन से जिनके साथ में काम कर रहा हूं पहले इवा मोर्चे में फिर भारती जन्यता पार्टी में कि अपनी सैली के एक अद्वुत नेता और भारत सरकार में संस्कृति और परहतन मंत्राले संभालने वाले और वह भी मद्ध प्रदेश में कोई कासर नी रखते वैसे वह बाठते समाने देश वर में कि हमारे केंदरी मंत्री और लोग प्रिनेता आदर्नी स्रिमान प्रिलहाद पटेल जी आदर्नी स्वहाश जी आ अलग अलग स्थानों से हमारे वर्ष्ठ नेता जुड़े हुए मेरे मंत्री मंदल के सहयोगी असल में पंचक में सपद दिला दी मुझे मैं सोच रहा था कि लूगा नवरात्री के पहले दिल और आदेस आया तो अब तुरंत लेना है अब पंचक में सतक के चकर मंत्री मंदल बढ़ी देर में बना पहले तो हम अकेली जूचते रहें मैंने पूछा कि दिली के नहीं अभी तो करोना का संक्थ है लागडाउन चलते रहो एक लाचालो रहे है लेकिन पार्टी साथ थी विधायक सांस अथी साथ थे अब कल भारती जंता पार्टी की सरकार की पूरी फोज और उसके सैनापती तैयार होगा है संद्ध है और इस संक्ल्ब के साथ कि दिकास और जनकल्यान का एक नया इतिहास लिखेंगे कल हमने संक्ल्ब लिया है प्रदेश भर्म जोड़े हुए यहां बैठे मेरे विधायक साथी गन मेरे सांसा साथी गन मेरे कारी करता देहनों और भाईयों प्रदेश भर्म मुझे सुन रही जंता जनारदन पत्रकार मित्रों दोनों हाजों कि आप सबको प्रणाम करता हूं आप सबको नमस्कार करता हूं सो दिन कैसे निकल गए पते ही नहीं चला लेकिंगे सो दिन में जो कर पाया मानी प्रधानमंति नरेंदर मोधी जी का असीरवात अमिसाय जी हमारे राष्टी अद्धक जगत प्रिकास नर्दा जी का सहयोग और साथ भारती जनता पालिटी के प्रदेश अद्धक्ष पूरी टीम और लाखों लाख कारी करता हों का सहयोग और जनता के प्यार और स्थे से यह सौ दिन का कारी काल पूरा हुआ है और सच में जब मोधी जी के बारे में सोचता हूं आज वो लेह में कभी ऐसा कोई नेता देखा है चीन ने अकर बताई तो हमारे सेनकों ने चीनी सेनकों की गरदन तोड़क पटक दी आपने अच्छा अच्छी छोड़ी कांग्रेस ने इस समय तो पता नहीं क्या होता है उनका नियता सरंडर की बात करता है मोधी जी के बारे में कि देश प्रेम देश भक्ति उसके लिए कोई स्थान ही नहीं है कि जबन घटिया राजनिती करेंगे और यह मोधी जी का मुकाब्या करेंगे जी भारत को भगवान का बर्दान है राहुल गांदी जी भारत का भगवान का बर्दान के लाइवार मुझे गीता जी का इस लोग क्या दाता है भगवान श्रीकृष्ण का था यादा यादा ही धर्म से ग्रानिर भवति भारता अब्युत्थानम धर्म से तदात्मादम स्रजाम्यम परित्वनाय साभुनाम बिना साइच दुसक्रिताम धर्म सलस्थाप नार्थाय संभवाबी युगे युगे जब जब अधर्म बढ़ेगा पाप अनाचार बढ़ेगा धर्म की आनी होगी अत्याचार अन्याय बढ़ेंगे तब तब सज्जनों का उध्धार करने और दुस्टों का संभार करने में बार बार इस धर्ती पर आऊंगा अब भगवान सीधे अपतार नहीं लेते हैं इस नरेंद्र मोदी जी जैसे नेता को देखते हैं तो यह लगता है कि बिना इस वरी सक्टी के इतना काम कोई साधारन व्यक्ति नहीं कर सकता यह सच्वित में सच है कि मोदी जी के हाथों में देश च्वरक्षित है कर देश को हो क्या ज cần है आउड कुछ ने सूजा दिग्जी भाहिया तो टाइगर टाइगर कर रहा तरह तल कि यह सब्सक्राइगर को मुकाभल शॉर पहल जो पहलोन लॉडम genius approaches सरकार भी तो फोलडी सरकार सी कम लाती फोलडी दलाल है यह सरकार दिखुले आम कह रहा हूं मद प्रदेश के बनला भवन को इन ने ने दलाली काद़ा अध्डा यह कि जनकां से निवेदन करना चाहता हूं चार तरह लूड तो यह निरे पुराने पो मुझे आश्चर हुआ जब यह कहा हमारी मर्ति बैन भी बैठी उनकी बातें बड़ी आनंद देती है हरी-खरी कहती है मिलने आई हम कख्ष में बैठें भाईया हमने तो जो कख्षी पहली बार देखो बल्लब भवन को मिलें आप तो मंत्री थी अब यह मंत्रियों जाते हैं और अगर कोई बड़ा ठेकेडार आजाया जाओ वह दोचे नाम में लूगा उनका अब पूछा कि यह कि दो कौन है कौन से पूछाता है जो राजदेंदोत्या है जाए यह बैठी है तो इन ने का आज यह कौन से पत्प है बोली पत्पता नहीं है लेकिन एक पता है कि दिन वर बोरा में भरते हैं और रात को सीकर ले जाते हैं कि यह दलाली करने वाड़ी सरकार थी कि पहला दी दलाल कि दूसरा दी दम वाहिंकार और रहिंकार दोनों में था आएक नहीं था कि पहाँ जमीन पर नहीं चलते पर एक बलब भवन में बैठता था दूसरे कि मैं नहीं कहा रहा हूं मंग सिगार कहते थे रेट शराम कि इनका जिम्मा ले रखा था और यह सा समझ रहा था जैसे ऐसी सरकार आई जो कभी जाएगी नहीं कि दंब और एंकार में चूर और एक से बढ़के जगते दोनों कि बड़े मिया तो बड़े मिया छोटे मिया सुभान अल्ला और तीसरी दुर्भाव ना कि 3D कुछल देंगे मसल देंगे तोड़ देंगे मिता देंगे निपत लेंगे कितने भारती जनता पालिटी के कारी करताओं कि घर तोड़े तुम है किते लोगों को तुमने आने से में जेल भेजा किते लोगों के काम धंदे तुमने तवा किया है कि समझ लेना देख विजए कमलनाथ यह भारती जनता पाल्टी के कारी करता है जब तक सहते हैं सहने लेकिन जब अपनी पर आ जाते तो बड़े बड़ों को उखार कर फैंक देते हैं कि आखिर सहने की भी कोई सीमा होती है कि अब हम तो वाली रहते लेकिन इधार बिल गए कि इनकी सुनों कि सुनों कर जमाफ करो नहीं सुनते जाओ क्या कर लोगे वहले हम सब्सक्राइब तो परमानिट सब्सक्राइब और उदर निनने नहीं आरी रात रात बार अर जड़ते तो हम भी है लेकिन हम जड़ते काम के लिए जनता के कि आज का तोनों बड़े बेचेन हैं तो एक घंटे के लिए वज़्जा हूं एक बार और वन्ना है वार कैसे बढ़ेगे प्रिश्चा कि सोते नहीं राद बार करवते बदलते रहे सारी रात हम कुरसी तेरी कसम बल्लब भवन कि मुझे किसीन क्या कि तड़क रहे क्या हूं पन्द्रा साल में मुश्किल से दिल फिरे थे अब भूल जाओ विज़्जी बैसे राज कमलनाथ भी समझ गाए कि मिटाने भाला तुझे यह एक बार मैं चुनाओ जीता प्रहला लोग सभागा कि मिश्टर बंटर्धार मुख मंत्री थे हैं कि मैं सांसथ था मिलने आया है कि शेत्र मोला ब्रिष्टुई थी फसलें खराब हो गहीं कि अपन तो गाउं गाउं गुम्डवाले तो मैंने शिलिप बेजी मुझे बुला लिया एक नेता उनका नाम में लूँगा वो मुझ से पहले बैठे थे मुझ से हारे हुए थे तो मैंने उनसे का कि वह बैठे हो उनको तुब बला लो बला नहीं बैठो मुख्मंत्री बड़े महरवान है चाहे फिर उठने की कौन से की वह नहीं नहीं अभी और बैठो मैंने का कि भार वह आपकी पालिटी के बड़े नेटा बैठे हैं पुले उसी को तुझ जलाना है अब यह यह ऐसे लोग कि उससमें कहावत पृच्छे थी कि जिसके कंद्रे पर हाथ भर दिया वह समझे लोग गया काम से यह दम भाहिंकार दुर्भावना और चौथे डी तो खुद दिगवज़े हैं कि जाजा पाऊ परेशंतन के ताता है कि पूरे प्रदेश को तबावर बदेखो हम मूट में नहीं तो सही बताए है हम तो सोचरता बन गई तो बनने दो चल दो जब चुनाओ आगा बादिश्ते इस पर तब देखेंगे लेगिन जन्ता को त्रस्त किया परेशान किया प्रदेश को लूट लिया कारी करताओं को प्रतारित किया माराज को छे दिया प्र आगे सदक पर को हमका करें अब काय की एक घंड़ा है कर जामाफ कर जामाफ 10 दून में कि सबसाल हो गया किता कर्जा माफ किया कि अपनी अपनी सेली में बोलना हम आखड़े मत पढ़ना है लेकिन आगणा इसने बता रहा हूं कि इनने कहा हम पुराने दोस्त हुआ है कि कर्जा माफ पचास लाग करो कर्जा माफ का इनका पचास लाग करोर घटाते घटाते मिटाते यए बैरियर और अग्षप मैंने हिसाब देखे है क्ल 6जार करोर रुपे की कर्जा माफ 170 है कुछ शहंजार करोड करोर कि जगे बैंक से सहकारी बैंकों से खरवादी बैंक बत्तर आलत में पहुंच गया उनकों पैसा नहीं दे रहे हैं करजम आफी के ना तो मजा किया तुमने हैं और मद्ध्र इसके किसानों से मैं कहना चाहता हूं आज कि इन्हें कुल मिला के 6000 करोड का कर्दमाफ किया कि आते ही हमने कमलाजी आपने 2200 करोड रुपया खा गया किसानों के फसल भी मायोदा का प्रीमियम देमानी कर रहे ते यह बास सही था जार दिक संकर्द करोना के का नहीं जैसे मुझे पता चला 2200 करोड रुपया निकाले प् कि अर्मद प्रेस के मेरे किसान भाई हो कि अगस्त मैंने में साड़े चार हजार करोड रुपया और तुम्हारे खातों में डालेंगे हम फसल भी मायोजना के उसका भी हम प्रीमियम जमा करने बाले हैं कमलनाजी दिखविजा जी आपने 0% कर्जा बंद कर दिया था हमने प ग्वालियर चंबल के भाई बैने अगर सुन रहा हो नरण सिंग जी भी बैठे हैं वाजना इनने कभी खरीदा नहीं कि खरीदी रंग से करते नहीं ते हमने सर्सों का एक-एक दाना खरीदा कमल पटे लमारे किर्शी मत्री पियां बैठे हुए और करद माफी के जो दंजार आप पैके गए बैंकों को तबाह करके गए और माफी भी अजीब अंधा बाते रेवडी चीन-चीन के दे जाग वह में चुना आँगे बहाँ देदो बहाँ देदो बाकी रहन दो क्या करते हैं यह यह अपनाद है कि यह दिए निए कि जहां चुनाओ ना मतलब तो देदो देदो यह देदो तो क्या प्रदेश का मुक्म अधिर ऐसा करता है एक समान ब्याहर करना चाहिए पूरे प्रदेश की जनता से कमराज जवाब दो यह गहत्वाँ तुमने क्यों किया कि मेरे किसान भाईयों कर दिमाफी के मामले में हम उसको युक्त युक्त करन करने का कदम उठाएंगे ताकि कि किसी किसान को गहाता ना हो किसी किसान को नुक्सान ना हो कि यह बएद्भावाला बारताव निच लेगा कि कितना रखन घरी नपी बताओ मैं जब सरकार में नहीं था तो बंडुलकल जबलपुर सतना कत्नी चैंद्ध पराउए था किसानों के धान बुल वाली कि धान तुल गई कि तुल्ले के बाद बाद में कि उठा ले जाओ अब नहीं खरीदते हैं और अभी तक पड़ी हुई है हमने फ्यास्ता किया गया उनका एक एक दाना खरीदेंगे हमारे पास परियापती इंतजाम नहीं थे कि बोरे नहीं थे जुट की बोरे बैसे बंदों गए बंगाल में कोरोना के कारण रही से ही कसर साइक्लों ने पूरी कर दी लेकिन अपसमों को हमने कहा गया हुँ का गोबिंजी भी यह बैठे हुए गया हुँ का एक एक दाना खरीदेंगे और गया हुँ भी क्या पैदा हुआ है धन्य मेरे अन्य दाता किसानों प्रणाम करता हुँ जिदर देखो गया हुँ क्या हुँ हुँ हमने सोचा सो लाक मीट्रिक टन खरीदना है वोरा वोरी भी उत्ते ही जाए है वो भी बोरा नहीं मिरे तो बोरी आदे अधिलाशी नहीं भड़ो हमने है और बाद में तो खतम हो गए तो अधिवी अन्य दौर्ट में का खरीद के पद़ने बिखेंगे लिए किसान का नहीं बचने चाहिए और आपने सही का एक करो उन अगे निकल गए और पच्चीस अगार किसानों के खाते में पहुंच गया में प्रदेश बास्यों इमानदारी से बताना कि बल्लाद दादा होते तो खरीद लेते क्या कि इसके बाद चना आ गया कि चनाना भी तिवारां देले गया कि कि मैं खिसरी यौ सकते हम भी कहार मारने बाद हार भार हार नहीं हमने भी नरन्सिजी सagit कर्मानी मंतरिजी और ऐसला कि दम लिया और अधारर समीश अधे कि आप बदलवादो बीच करते हो कि सरसों घरी दी मसूर्ट किसानों को भाटा किसी कि देंगे हैं करोना का संकर्ता तो जिए अगे बीच्छ को मैं ने पूछे का प्लान है इसस्टम क्या दूदक है विटेंगे विटेंगे तरफ सब्सक्राइब इसको पास दिये जाएंगे जो इंगे अगमीर दाथ इस सरकाजी ने कोरोना की पूरी कहानी सुनाना नहीं चाहता है लेकिन मेरे प्रदेश भाई भासी बहन वर क्या तो संतोस है कि अपने पूरी टीम के साथ क्राइटी के साइव से कि हिंदुस्तान में सबसे कर दो अब तरदान मंत्री जी बार बार अब जरूरी इस तरदा है हमारा एक तारीग से घर घर का होगा है अगर को एक लेक्शन देखे लेंगे शेंपल लेंगे कि अपने गाहां और गली महले में कुछ घरना चुटे कि अपर ठारने पर इक्षाण की तो सुभा गांटेयु ने जंता जनार्दू से मैं के नेज़ अधि कि यह आपके लिए आपके साथ कि इसमें लापरवाहिं मत कीजिए कि प्रितिवंद लगाने वाले हैं कि इसमें आप सब का सायोग चाहिए जो किया है मैं विस्तार से बताने जावे सकता मैसूस ने करता कि उनकी सरकार्थी तो कहती है रिपईस नहीं है रिपईस ही नहीं है